तो जैसा कि बच्चो आपको पता ही है आपके लिए बहुत बड़ी खुसकवरी और वो आपको पता भी चल गई होगी चंदूलाल चंदराकर को यहाँ पे 150 MBBA सेट्स के लिए परमीसन मिल चुकी है जी हाँ इस वार चंदूलाल चंदराकर में आप एडमीसन होंगे 150 MBBA सेट्स के लिए तो यह बहुत ही बड़ी खुसकवरी है हमारे लिए और जो बच्चे बाउंडर लाइन पर रहते हैं वो उनको बहुत रिलेक्सेशन महसूस हो रहा होगा क्योंकि आप उनको इस बार कॉलेज मिलने वाला है तो जैसा कि मैंने अभी देखा मेरे टेलेग्राम गुरूप में बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर देखो यह तीन चाहर दिन बात तो अलेटमेंट लिस्ट आई या निया सेकेंड आउंड की अप ग्रेणा कैसे होता है तो मैंने आपको कई बार बता एंग शाथ करा ना व », अगरदो-फुप्सित में कँछ नहीं करना हो सकते ऊष्थ का मेरे एंगर चाहतें — अगर आप चाहतें आप यह सब बाते तो आपको पता है ठीक है अचा तो upgradeation online होता है online होता है कल से start होगा है CGDME की website पे होगा ठीक है आप login करेंगे आपका user ID और password होगा आप login करेंगे वहाँ पे फिर से choice filling आप वहाँ पे करेंगे और आप अप वही college डालेंगे जिसमें आप upgrade कराना चाहते हैं आपको सभी college डालने के आप सकता नहीं है आप सिर्फ उन college को डालें जिसमें आप upgradeation कराना चाहते हैं और अगर आप नहीं कराना चाहते है तो आपको कुछ भी करने के आप सकता नहीं है ठीक है तो मैं cut up बताने वाला हो कि second round के बाद क्या जाएगा और यह भी हो सकता है कि ओपर round के बाद भी यही जाए उन्हाँ पर जादा seats तो खाली होती नहीं government medical college में तो बहुत यह अच्छी बात है 150 seats मतलब आप समझ रहे हैं कि कोर्वा और महासमुद में कितना कितना आयदा और 100 आयदा दो college खुलने से जितना फायदा हुआ था उससे कम हुआ है लेकिन हाँ 200 आया था लेकिन हाँ 200 आया लेकिन यह college हमारा डिवर्ड गुना है महासमुद का यहाँ पर आपन का हैं तो कोर्वा का क्योंकि यहाँ पर 150 seats आई है तो उसमें से 22 seats तो आल इंडिया में चली जाएंगे साथ सो पंद्रा तक है और marks कितने आएंगे साथ सो पंद्रा में यह marks आ रहे हैं 523 तो 523 marks यह आप कह सकते हैं UR rank साथ सो पंद्रा से कम है जिसकी तो उसको इस बार college मिल रहा है मतलब मिल जाएगा यहाँ पर ज्यादा difference नहीं आएगा 24 rank का ही आएगा अगर हम बात करें OBC की तो OBC में अगर हम बात करें तो OBC rank जिसकी 300 है उसको college मिल जाएगा government medical college मार्क्स कितने हैं इस पर 519 के आसपास ठीक है अब अगर हम बात करें SC की तो SC में SC range हो है वो 170 तक मिल जाएगा मार्क्स कितने हैं 407 marks है और हम ST की बात करें तो इस पर SC को अब 210 rank तक मिल जाएगा पहले मैंने बताया था कि 180 rank तक मिल जाएगा अब मैंने बताया कि 210 rank तक मिल जाएगा ठीक है और SC को मैंने पहले बताया कि 1500 rank तक मिल जाएगा लेकिन अब 170 rank तक मिल जाएगा ठीक है और यहाँ पर मार्क्स जो जाएगा वो 320 मार्क्स जाएगे ठीक है तो बहुत यह अच्छी न्यूज है हमारे लिए और यह अब हमारे कट आउप जाएगे तीन से चार दिन बाद सेकेर रांड का अलप्मेंट लिस्ट आ जाएगा आप वहाँ पर देख सकते हैं कि थोड़ा बहुत एक दो रेंग उपन नीचे होगा बाकी है जाएगा अब रही बात EWS सीट्स की कि महा समुदर कोरवा में आई की नहीं आई तो अभी तक किसी हो को इंफरमेशन नहीं है आई की नहीं आई वो कल से ही पता चलेगा कल से क्या पता चलेगा मतलब हो तो एलोट्मेंट आने पर ही पता चलेगा वैसा लगता है से जी डियमें हमको पहले से तो कुछ बताने वाला है नहीं है ठीक है अच्छा चंदूला चंद्राकर में EWS सीट्स आएंगे की नहीं आएंगे तो मुझे नहीं लगता की आएंगे क्योंकि साफसाफ 150 सीट्स के लिए इसको पर्मिसन मिली तो अब इतना जल्ली सब कुछ होने वाला नहीं है क्योंकि आपको पता है कि चार या पाच दिन बाद हमारी सकेंड आउंड भी खतम हो जाएगा ठीक है तो एक सब इन्फोर्मिसन मुझे इस वीडियो के माद्धम से देनी थी मिलते है कभी किसी और दिन किसी नए वीडियो के साथ जब तक आप अपना क्याल रखिए चलिए टाटा बाई बाई